वन इंजिया हिंदी यूट्यूब चानल पर श्वेता है आपके साथ भारतिय क्रिकेट टीम के कोच के पद से यू तो अनिल कुमले ने इस्तीफा दिया है लेकिन इससे मुश्किले विराच कोहली की बढ़ सकती है जी हाँ हम सच कह रहे हैं दरसल अनिल कुमले ने ये साफ कर दिया था कि उन्होंने अपना पद भारतिय क्रिकेट टीम के कप्तान विराच कोहली को होने वाली परेशानी के कारण छोड़ा है जिसके बाद अब मीजिया रिपोर्ट में ये मामला काफी तूर पकरड़ा है कि भारतिय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ट यानि BCCI ने कोहली से साफ कर दिया है कि अगर भारतिय क्रिकेट टीम के प्रदर्शन बेर कोई भी आच आती है तो उसका जिम्मा सीधे तोर पर विराच कोहली पर जाएगा टाइमस अफ इंडिया को BCCI की एक अधिकारी ने बताया कि विराच कोहली से बोर्ट ने अपनी राय बता दी है अगर कुमले के जाने के बाद कप्तान के रूप में वो अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते हैं तो मुम्किन है कि उन्हें भी भारतिय क्रिकेट टीम में कुछ परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है यानि उन्हें भी हटना पड़ सकता है गौरतलबे की चैंपियंस ट्रोफी के फाइनल के बाद हुई बैचक में विराज कोली ने क्रिकेट एडवाईजरी कमिटी और बी सी सी आई के अधिकारियों के सामने ये साफ कर दिया कि उन्हें अनिल कुमले पर भरोसा नहीं है लेकिन फिर भी अगर उन्हें बाद ही किया जाएगा तो वे अनिल कुमले के साथ काम करने के लिए तैयार है वह अगर बात अनिल कुमले की करे तो जब वे CAC यानि क्रिकेट एडवाईजरी कमिटी के सदस्यों से मिले तो उन्होंने ऐसी कोई भी आपत्ती की बात नहीं की उनका कहना था कि उन्हें विराज कोली से किसी भी तरह की दिक्कत नहीं है आपको बता दे कि CAC के सदस्य सचन तेंदूलकर, सौरफ गांगुली और VBS लक्षमन है CAC के सदस्यों ने कप्तार और कोट से हुई इस बैठक की रिपोर्ट, सुप्रिम कोट द्वारा नेक्त किये गए कमिटी ओफ एड्मिनेस्ट्रेशन यानी CEOA को सौंप दिया है इस वीडियो में फिलाल इतना ही देश दुनिया राज़निती खेल सबकी खबरे मिलेंगी यहां आप बने रहिए हमारे साथ One India Hindi YouTube चानल